हेलो नो मिश्का दोस्तों एक बाद फिट से हम सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में दोस्तों आप ऐसे बहुत सारे लोगों के मुझे इंस्टाग्राम पे क्वेशन्स आ रहे थे तो अगर आप इस टॉपिक में इंटरस्टेट हो तो वीडियो को पुरा एंट पर देखना है और इसी के साथ अगर आप मारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और अगर आपको इए वीडियो अच्छी लग रहे है तो चैनल को सब्सक्राइब मारो वीडियो को लाइक स्मार्टीवी में आपको टोटल तीन वीरेंट्स कॉमन देखने मिलने वाले हैं 43 इंच 50 इंच 55 इंच और इन सभी वीरेंट्स की जो प्राइजिंग है वो आपको डिस्पले पर देखने मिल जाएगी लेकिन जो मुझे क्वेशन्स ना रहे थे वो mostly 43 इंच वीरेंट के रि यहाँ पर बैट करेंगे कि कौन सी स्मार्टीव हमारे लिए बरस ओने वाली है तो चले हम थोड़ा compassion को आगे बढ़ाते हैं, तो guys, दोनोई smart TV जो है, वो 25,000 रुपी से मिल जाती है, मैंने बता दिया है, अब बात करते हैं, यहाँ पर हम resolution की, तो guys, जो Motorola के TV है, वो एक full HD TV है, आप उसमें full HD content बड़े अराम से play कर सकते हो, और वही बात करें हम view premium smart TV की, तो इसमें आप ultra HD 4K videos play कर सकते हो, यानि कि premium smart TV आपको 4K resolution के साथ में मिलती है, वही Motorola की जो TV है, उसमें आपको full HD का ही support मिलता है, वही अगर logically देखा जाये, तो हम जो mostly content देखते हैं हमारे smart TVs पर, वो mostly full HD में available होती है, जो 4K content है, वो फिलायल के लिए बहुत ही limited है, तो मुझे न लगता कि आपको इससे जादा फरक पड़ने वाला है, वही अगर हम बात करें display panel की, तो Motorola के smart TV में आपको IPS panel का support मिल जाता है, और जो view की premium smart TV है, वहाँ पर आपको VA panel का support मिलता है, और इसे के साथ में जो Motorola के smart TV है, वहाँ पर आपको 350 nits की brightness देखने मिल जाती है, और जो contrast ratio है वह है 1200 raise to 1 का static contrast ratio, और अगर हम बात करें view की TV की, तो यहाँ पर आपको 450 nits की brightness मिलती है, और जो contrast ratio है, वह है 10 lakh raise to 1 का dynamic contrast ratio, इसका मतलब यह है है दोस्तों कि आपको view की TV में काफी एची brightness देखने मिलने वाली है, और contrast ratio अच्छा होनी की विज़े से आपको जो black glass देखने मिलन वाले हैं, इसी के साथ दोनोई smart TVs में आपको Dolphy Vision का support मिल जाता है, जो कि आपकी video को काफी एची तरीकी से decode करेंगे और आपकी picture quality काफी enhance करने वाले है, अब इन सबी features के आलवा view की TV में आपको कुछ extra features भी मिल जाते हैं, जैसे कि VOD picture upscaling technology, अब यह feature उनके लिए helpful होने वाल इस variant में आपको ऐसा कोई भी option नहीं मिलता है, हाला कि जो higher variants है, जो कि 55 inch या 50 inch के साथ में आते हैं, वहाँ पर आपको MEMC का support देखने मिलता है, लेकिन अगर बात करें इस variant की तो इस particular variant में आपको ऐसा कोई भी support नहीं दिया गया है, तो guys यह थे display के बारे में पूरी comparison और comparison से conclusion यह निकलता है दोस्तों, कि जो view की TV है, वहाँ पर आपको जो view a panel मिलता है, वहाँ पर brightness काफी अच्छी है, इसके साथ में जो contrast ratio है, वो भी काफी अच्छा है, इसका मतलब है आपको deeper colors देखने मिलने वाले हैं, जो black colors होंगे, वो accurate दिखने वाले हैं, इसके अलावा आपक कि घर पे पुरी family बैट कर अलग अलग location पर TV को enjoy करती है, तो उस case में IPS panel एक plus point बन जाता है, तो चलिए अब focus करते हैं sound department पे, तो जो Motorola के smart TV है, वहाँ पर आपको front firing dual speakers मिल जाता है, जिनकी जो total output है, वो है 20 watts की, यहाँ पर इन speakers में आपको Dolby audio का support मिल जाता है, वही अगर हम 24 watts के bottom firing dual speakers मिल जाता है, जहाँ पर आपको Dolby audio and DTS virtual X का support मिल जाता है, तो guys obviously हाँ पर देखा जाये, तो आपको view के TV में काफी अच्छी output देखने मिलने वाली है, और इसे के साथ में जो view के higher variance है, वहाँ पर आपको 30 watts के speakers मिलते हैं, तो अपस अगर देखा जाये, तो sound department में य front firing speakers मिलते हैं, तो वहाँ पर भी आपको काफी ची quality मिलेगी, लेकिन slightly bigger बात की जाये, तो view के TV आगे निकर अगर आजाती है, तो चलिए आप focus करते हैं, दोनोई smart TVs के performance and storage unit की, तो guys दोनोई smart TVs में आपको quad core processor मिल जाता है, जो कि almost same speed पर run करते हैं, आपको उतना जादा performance में फ internal storage दी गई है, तो guys obviously यहाँ पर अगर देखा जाये, तो view की TV आगे निकल कर आती है, क्योंकि यहाँ पर RAM capacity and storage यहाँ पर आपको काफी अच्छी देखने मिलती है, अब यहाँ पर हम focus करते हैं, operating system पर, तो guys दोने जो TVs हैं, वो Android certified TVs हैं, इसलिए आपको Android 9 Pie दोनोई smart TVs में out of the box देखने मिलता है, अगर बात करें सारे Android वाले features की, तो दोनोई smart TVs में आपको सभी type की features मिल जाते हैं, जितने भी popular OTT platform से, आपको इन दोनोई TVs में उन सभी का support मिल जाता है, बात करें remote की, तो दोनोई TVs के remote हैं, वहाँ पर आपको Google Assistant का support मिल जाता है, और दोनोई TVs के remote पर पर स्विच कर सकते हो, तो guys, operating system के मावले में आपको दोनोई smart TVs बहुत ही अच्छी performance देने वाली है, आपको सभी type की features मिल जाते हैं, तो चलिए बात करते हैं connectivity option की, तो guys, जो modular की TV है, वहाँ पर आपको Bluetooth 4.0 and single band Wi-Fi का support मिल जाता है, और वही अगर हम बात करें व्यू की premium smart TV क तो यहाँ पर आपको latest Bluetooth 5.0 and dual band Wi-Fi का support दिया गया है, तो guys, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, जो व्यू की TV है, वहाँ पर आपको connectivity काफी strong देखने मिलने वाली है, और अगर बात करें connectivity ports की, तो आपको व्यू की TV में 3 HDMI ports, 2 USB ports मिल जाते हैं, और इसे के साथ में इस TV मे इसेंशल ports होते हैं, एक normal smart TV में, जैसे कि optical port, aux port या फिर ethernet port, इन सभी ports का support आपको दोनोई smart TVs में मिल जाता है, तो guys, ये थे दोनोई smart TVs के बारे में detail comparison, और अब ये सवाल आता है, कि हमारे लिए इन दोनों में से कौन से smart TV best निकल कर आती है, तो guys, जैसे कि आपने comparison देखा, जो view की TV है, वहाँ पर आपको काफी अची brightness देखने मिलती है, और इसके अलवा आपको कुछ extra features से भी देखने मिल जाता है, performance and storage के मामले में जो view की TV है, वो motorless से कहीं जादा आगे है, and connectivity जो है view TV की वो भी काफी strong है, and sound output भी आपको view की TV में काफी अची देखने मिल जाती है तो guys अगर आप भी इन दोनों smart TVs को लेकर confused है, तो मैं आपको personally suggest करूँगा कि आप जो है view की premium smart TV को consider करो, यूकि इसमें आपको काफी अच्छी features मिल जाते हैं, जो की motorless smart TV में नहीं मिलते है, so guys आज के लिए इतना ही उम्मीद करता हूँ कि मेरा video आप सभी को पसंद आया तो आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हो, अगर आपको मुझे personally बात करनी है, तो आप मुझे Instagram के through contact कर सकते हो, नीचे मैं अपने ID का link देदूँगा, उस पे जाके click करो, follow करो, और मुझे request वेजो में आपके जो भी queries होँगी, उनको solve करने की पूरी कोशिश करूँगा, तो